प्रधानमंत्री की कुर्सी गई तो रह रहकर इमरान खान का दर्द छलकता है और वो दुहाई देते हैं हिंदुस्तान की। एक बार फिर एक रैली के दौरान अपनों में घिरे इमरान खान ने भारत की तारीफ की, विदेश नीति पर भारत से सीखने की बात कही है।
हिंदुस्तान आजाद हुआ था और उनको देखें गैरतमंद फॉरेन पॉलिसी, और हमें देखें कि हमारे पास कौन आया है, चेरी ब्लॉसम बूट पॉलिश। वो तो वो तो बूट देखता पॉलिश करता है, वो अमरीकी देखता है तो उसकी कांपे टांगनी शुरू हो जाती है। ये हमारी किस्मत में बैठे हुए हैं, जुर्रत नहीं है इनकी कि पॉलिसी बनाए।
हाल ही में अमेरिका को लेकर पाकिस्तान के पूर्व पीएम इमरान खान ने कहा कि उसे अपने दक्षिण और मध्य एशियाई मामलों के विदेश सेवाधिकारी Donald Lu को बुरे व्यवहार के लिए बर्खास्त कर देना चाहिए, क्योंकि Donald Lu ने पाकिस्तान को धमकाया था। इमरान खान ने सीएनएन को दिए अपने एक इंटरव्यू में एक बार फिर भारत की विदेश नीति की तारीफ की है और कहा है कि भारत रूस से तेल भी खरीद रहा है और अमेरिका का प्रमुख रणनीति सहयोगी भी है। इमरान खान ने कहा कि Donald Lu को बुरे व्यवहार और अहंकार के लिए बर्खास्त कर दिया जाना चाहिए। इंटरव्यू के दौरान अमेरिका को लेकर एक सवाल के जवाब में इमरान ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन के साथ उनके अच्छे संबंध थे, लेकिन जब से बाइडन सत्ता में आए हैं तब से ही उनके संबंध तनावपूर्ण हो गए हैं। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि किन वजहों के चलते बाइडन प्रशासन ने मुझसे कभी संपर्क नहीं किया। पाकिस्तान में कोई अमेरिकी राजदूत भी नहीं था। पाकिस्तान के पीएम पद से हटाए जाने पर इमरान ने अपने एक बयान में कहा कि अमेरिकी राजनयिक ने उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया है। इसे लेकर अमेरिकी राजनयिक ने पाकिस्तान के राजदूत से कहा था कि अगर अविश्वास प्रस्ताव के जरिए इमरान खान को सत्ता से नहीं हटाया गया तो इसका अंजाम उन्हें भुगतना पड़ेगा। इमरान का कहना है कि अमेरिकी राजनयिक ने ये बात तब कही थी जब संसद में अविश्वास प्रस्ताव पेश भी नहीं किया गया था, लेकिन उन्हें इसके बारे में पहले से ही सब कुछ पता था। इमरान को लेकर अमेरिकी राजनयिक ने पाकिस्तान के राजदूत से कहा था कि अगर आपने इमरान को अविश्वास प्रस्ताव से हटा दिया तो सब कुछ माफ कर दिया जाएगा। इमरान ने अमेरिकी राजनयिक के इस व्यवहार को अहंकार बताया है। इमरान ने कहा कि जब वो सत्ता में थे तब उनके लिए पहली प्राथमिकता पाकिस्तान के लोग थे। वो रूस से तेल आयात करना चाहते थे, लेकिन इसे उनके खिलाफ इस तरह देखा गया जैसे कि वो अमेरिका विरोधी हैं। जब रूस ने पाकिस्तान को तेल और गेहूं खरीद पर 30% की छूट का प्रस्ताव दिया था, तब भारत ने भी यही किया था। हिंदुस्तान की तारीफ करते हुए इमरान खान बोले कि भारत क्वाड का सदस्य है, भारत अमेरिका का प्रमुख रणनीतिक सहयोगी भी है, भारत रूस से तेल भी खरीद रहा है, लेकिन मेरे खिलाफ इसे इस तरह लिया गया जैसे मैं अमेरिका का विरोधी हूं। तो अमेरिका को लेकर इमरान के इस बयान पर आप क्या कहना चाहते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए TV9 Bharatvarsh.